Hello and welcome to Sarvagya Edutech. SSC CGL 2023 का कोर्स लॉन्च कर चुका है Sarvagya Edutech. इस सीरीज़ में आज तीसरी वीडियो आ गई है। पिछली वीडियो में हमने SSC CGL का प्रीवियस ईयर मैथ्स का question paper करा था, जिसमें हमने देखा था 2020 का question paper. I hope आप सभी ने वो वीडियो देखी होगी और उससे एक आइडिया लिया होगा कि क्वेश्चंस किस लेवल के आते हैं इस मैथ्स सेक्शन में, है ना। ये आपको देखना था, उसमें किस किस पोर्शन से इसमें क्वेश्चन आते हैं ये भी आपको देखना था। आज फिर से हम मैथ्स का प्रीवियस ईयर पेपर करेंगे और इस बार आपके लिए ले आए हैं 2022 का लेटेस्ट पेपर। दिसंबर में ये एग्ज़ाम हुआ था और उन्हीं में से एक शिफ्ट का ये मैथ्स का पेपर है, है ना। तो पिछली वाली वीडियो में आपने तो देख लिया था कि किस तरह के क्वेश्चन आए थे, तो ओवर the years भी देख रहे हैं कि SSC CGL जो है थोड़ा हल्का हल्का पैटर्न चेंज कर रहा है। तो क्वेश्चन का बेसिक वही है, पर अगर आप देखेंगे तो SSC CGL 2023 में जो क्वेश्चन आए थे वो फेयरली इजी आए थे, है ना। तो इससे भी आपको आइडिया लग जाएगा कि आपका पेपर आगे कैसे आने वाला है। तो आप जैसे आपने पिछली बार 25 क्वेश्चंस किए थे, I hope आप सबने वो किए होंगे, और आप इस बार भी ट्राई करेंगे 25 में से 25 करने के, क्योंकि ये जो इसमें क्वेश्चन आएंगे वो पिछले वाले पेपर से और ज़्यादा इजी होंगे, तो इसमें आपको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, इसमें भी सेम वही पैटर्न फॉलो करेंगे, क्वेश्चन पढ़ेंगे और उनका सॉल्यूशन करेंगे, उनका सॉल्यूशन करेंगे और बताएंगे थोड़ा थोड़ा डिटेल में। और फिर उस टॉपिक को जब हम पढ़ेंगे अपने इस कोर्स में तो उसको डिटेल में एक्सप्लेन किया जाएगा। तो अगर आपको ये समझना है इस टाइम पे तो ये मत समझिएगा कि ये पेपर बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। जब आगे जब इसको एक्सप्लेन किया जाएगा सही से तो आपको बहुत मज़ा आएगा और आपका पेपर भी बहुत अच्छा जाएगा। मैथ सेक्शन में एटलीस्ट आप 25 में से 25 स्कोर कर लेंगे, मतलब 25 में से 25 क्वेश्चन कर लेंगे। हर क्वेश्चन दो मार्क्स का होता है तो आप 50 मार्क्स इस सेक्शन से अटैम्प्ट कर पाएंगे। इस सीरीज़ में आपको ट्रिक्स भी बताएंगे जिससे आप इस मैथ्स के सेक्शन को बहुत जल्दी अटैम्प्ट कर सकते हैं, जिससे कि आपका टाइम बचेगा और आप वो टाइम किस में दे सकते हैं और सेक्शंस में दे सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो यहाँ पे आ गया हमारा कौन सा डिसऑनेस्ट मर्चेंट, प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन है, उसका एक टाइप है। जब ये चैप्टर आएगा तो उसमें ये वाला एक टॉपिक आता है डिसऑनेस्ट सेलर वाला। तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, a dishonest merchant sells good at a 25.5% loss. इतने लॉस पे वो बेचता है सामान को, किस पे, कॉस्ट प्राइस पे ही लॉस है 12.5% का। पर वो कमाता कहाँ पे है? अब कोई भी बनिया जो होता है वो ऐसे तो है नहीं कि लॉस ही लॉस में जाएगा, वो कमाएगा भी किसी ना किसी चीज़ में। अगर वो बोलेगा कि मैं लॉस में जा रहा हूँ तो कहीं ना कहीं वो झूठ बोल रहा है। कोई भी बनिया लॉस में नहीं जाना चाहता है कभी भी, ठीक है। तो वो कहाँ कमाएगा? वो यहाँ पे कमा रहा है। वो 36 ग्राम के वेट की जगह 28 ग्राम का वो यूज़ कर रहा है। जैसे आप बाज़ार गए, आपने बोला 1 किलो सब्जी डाल दीजिए, अब उस पर है वो 800 ग्राम का वाट है, है ना, और उसने 800 ग्राम के और उस पर मार्किंग 1 केजी वाली है, तो आपको लगेगा कि उसने 1 केजी सब्जी चढ़ा दी, पर असली में कितने चढ़ी? 800 ग्राम। तो आप उसको कितना का फ़ायदा हुआ? 200 ग्राम का। ये 200 ग्राम का फ़ायदा 5 बार जब जुड़ जाएगा तो उसके 1 किलो के पैसे तो बच ही जाएंगे। तो इस तरह से बनिए जो हैं, जो दुकानदार होते हैं वो कमाते हैं। अगर वो लॉस में कभी नहीं जाते हैं, वो हमेशा प्रॉफिट में रखना चाहते हैं अपने आप को। तो एक तरीके से वो इसको डिसऑनेस्ट तरीके से करते हैं, है ना। तो क्या बोल रहा है? 12.5% लॉस, मतलब माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। अभी हम देखते हैं कि वो ये जो वेट्स हैं इनमें यूज़ करके कितना कमा रहा है। तो जैसे मैंने बताया यहाँ पे 1 केजी की जगह अगर एट, एट हंड्रेड ग्राम का वो बाट यूज़ कर रहा है तो 200 ग्राम का उसको प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, 36 ग्राम की जगह अगर 28 ग्राम का करेगा यूज़ तो उसे 36 माइनस 28 मतलब 8 ग्राम्स का फ़ायदा होगा। किस पे फ़ायदा होगा ये? ये होगा हमारा 28 पे फ़ायदा होगा। और इसका हम देख लेते हैं कितना फ़ायदा होगा। तो ये हमारा प्रॉफिट परसेंट निकल जाएगा जब ये फॉल्स वेट यूज़ करेगा। इसको अगर सॉल्व करें तो ये आ जाता है हमारा टू हंड्रेड बाई सेवन, ठीक है। अब इसमें आता है एक सक्सेसिव प्रॉफिट या लॉस, है ना। तो यहाँ पे माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का लॉस हो रहा था, उसके बाद उसे फ़ायदा कितना का हो रहा था? Plus two hundred seven, two hundred by seven percent का। तो इसमें जब निकालेंगे हम नेट प्रॉफिट या लॉस, उसका फॉर्मूला क्या होता है? स्लैश लॉस, उसका फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास? जो हमारा ए है, पहला जो प्रॉफिट है या लॉस है, प्लस जो पहला जो दूसरा प्रॉफिट या लॉस है, प्लस ए बी बाय हंड्रेड, ये हमारा नेट जो है हमारा प्रॉफिट या लॉस परसेंट निकल के आता है। तो यहाँ पे वैल्यूज़ रखेंगे, ए की जगह रखेंगे माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव, बी की जगह रखेंगे two hundred by seven, A B, A की जगह क्या रखा था माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव, बी की जगह क्या रखा था टू हंड्रेड बाई सेवन, और ये डिवाइडेड बाय हंड्रेड।
इसको सॉल्व करेंगे, आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। जो भी आंसर आएगा आप कमेंट्स में बताइएगा कि इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या आया, वन आया, टू आया, थ्री आया या फोर आया। कैसे करेंगे, क्वेश्चन वन का आंसर आप लिखेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर टू करेंगे तो क्वेश्चन नंबर टू का भी कमेंट करके क्वेश्चन नंबर टू मार्क करेंगे और उसका ऑप्शन, जो सही ऑप्शन है, जो आपका आंसर निकला है वो आप बताएंगे। ठीक है, नेक्स्ट ये आ गया है हमारा H C F L C M का क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चन भी देखे जाते हैं SSC CGL में, तो इनको किस तरह से करेंगे वो देखेंगे। The HCF of two numbers is twelve. HCF, HCF stands for highest common factor. ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, जैसे आपके पास दो नंबर है एट और फोर, इन दोनों में अगर आपका एचसीएफ बोलो ना तो इन दोनों का जो हाईएस्ट जो कॉमन फैक्टर आता है, इसको अगर फैक्टराइज करेंगे तो ये two into two into two, इसको अगर फैक्टराइज करेंगे तो टू इंटू टू, तो इनके कॉमन फैक्टर्स देखना है हाईएस्ट वाले, जितने भी मैच करेंगे वही हमारा एचसीएफ हो जाता है। मतलब टू इंटू टू आ जाएगा, इसका फोर आ जाएगा, इसका फोर एचसीएफ है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, दो नंबर्स का एचसीएफ ट्वेल्व है, माना पहला नंबर है ए, तो उसका एचसीएफ ट्वेल्व है, तो उसको हम ट्वेल्व के मल्टीपल मल्टीपल की फॉर्म में लिख सकते हैं, है ना। जैसे यहाँ पे फोर था तो इसको भी हम फोर इंटू वन लिख सकते थे, इसको भी हम फोर इंटू टू लिख सकते थे, है ना। तो यहाँ पे भी हमने पहले नंबर को मान लिया ट्वेल्व एन, जो दूसरा नंबर है वो भी उसका भी इससे एचसीएफ क्या था, ट्वेल्व था, तो इसको भी ट्वेल्व के मल्टीपल की फॉर्म में लिख देंगे, है ना। तो यहाँ पे ट्वेल्व एन ले लिया इसे, इसको ले लिया हमने ट्वेल्व एम। तो ये क्या बोलता है, which one of the following can never be their LCM, इनमें से कौन सा इसका एलसीएम नहीं हो सकता। एलसीएम का मतलब क्या होता है, अब least common multiple, common multiple, है ना। ये कैसे निकालते हैं हम, ये तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे होंगे, जैसे टू फोर, टू वन जा, टू टू जा और टू वन वन, तो इसका एलसीएम आ जाता है फोर हमारा, है ना। तो लीस्ट जो कॉमन मल्टीपल है वो निकालना है आप। तो ये कौन सा इनमें से एलसीएम नहीं हो सकता, जिन दो नंबर्स का एचसीएफ बारह दे रखा है उन्होंने, उनका एलसीएम इनमें से कौन सा नहीं हो सकता, इन चार ऑप्शन में से कौन सा नहीं हो सकता। अब मैंने जैसे देखा तो यहाँ पे भी ट्वेल्व है, यहाँ पे भी ट्वेल्व है, तो एलसीएम में भी ट्वेल्व का मल्टीपल होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन सिंपल है, बस ऑप्शन से देख लेंगे कौन सा इनमें से ट्वेल्व का मल्टीपल नहीं है। ट्वेल्व की टेबल में सेवेंटी टू आता है, सिक्सटी आता है, नाइन्टी नहीं आता, एटी फोर आता है। तो कौन सा ऑप्शन इनमें से एलसीएम नहीं हो सकता? Option number three, option number three is the right answer. Next, अब आ गया फिर से कौन सा, सर्कल्स का क्वेश्चन। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है SSC CGL में, हर बार इससे क्वेश्चन बनते हैं आपके। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ते हैं। Two circles touch each other externally at P. दो सर्कल है वो अपने आप को टच करते हैं externally at point P. P पे ये टच करते हैं एक दूसरे को, है ना, ये पॉइंट है वो पी। अब क्या बोल रहा है, A B is a direct common tangent to the two circles A B. अब मुझे लगता है कि आपको टेंजेंट तो पता ही होगा, ठीक है, जो सर्कल को टच करती है एक पॉइंट पे। ये ए हो गया, ये हमारा बी हो गया। तो ए बी जो है एक कॉमन टेंजेंट है इन दोनों सर्कल की, जो कि इस वाले सर्कल को, सर्कल नंबर वन को टच कर रही है ए पे, सर्कल नंबर टू को टच कर रही है बी पे। ठीक है, क्या कह रहा है आगे, A and B are the points of contact and angle P A B दे रखा है इसने forty degree. Angle P A B construction कर लेते हैं थोड़ा। एंगल पी ए बी दे रखा है इसने कितना, फोर्टी डिग्री। क्या पूछ रहा है, the measure of angle P A B, A B B, A B P, A B P, ये वाला एंगल हमें निकालना है, कितना होगा। ठीक है, थोड़ा सा और कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं इसमें। एक यहाँ से हम इस वाली लाइन को टच करते हुए, यहाँ पॉइंट पी को भी टच करते हुए और इस ए बी वाली टेंजेंट को भी टच करते हुए बना लेते हैं। माना ये पॉइंट है हमारा डी। ठीक है, अब सर्कल की एक प्रॉपर्टी आती है, अगर एक कॉमन पॉइंट से दो टेंजेंट सेम सर्कल पे जाते हैं तो वो दोनों बराबर होते हैं। मतलब क्या है यहाँ पे कहने का, डी से ए, डी ए भी एक टेंजेंट है इस वाले सर्कल के लिए, सर्कल नंबर वन के लिए, और डी पी भी एक टेंजेंट है इस वाले नंबर वन सर्कल के लिए। ठीक है, तो ये दोनों इक्वल हो जाते हैं, मतलब डी ए बराबर डी पी, ये दोनों बराबर हो गए। अब ये दोनों बराबर हो गए तो एक और प्रॉपर्टी अब यहाँ पे ट्राइंगल की आ जाती है, क्या, अगर हमारे जो एंगल्स हैं, हमारे जो एंगल्स हैं वो इक्वल होते हैं तो उनके अपोजिट जो साइड है वो भी इक्वल हो जाती हैं। कैसे, यहाँ पे देखेंगे ये दो साइड्स हमारी इक्वल आ गई, डी ए और डी पी, तो इनके अपोजिट जो एंगल है वो भी बराबर आ जाएंगे। तो डी पी के अपोजिट कौन सा एंगल है, एंगल पी ए डी, और, अ, ए डी के अपोजिट कौन सा एंगल है हमारा, एंगल ए पी डी। तो ये अगर एंगल फोर्टी डिग्री है तो ये एंगल भी हमारा फोर्टी डिग्री हो जाएगा।
ठीक है, एंगल सम प्रॉपर्टी यूज करेंगे तो हमारा एंगल ए डी पी भी आ जाएगा। ए डी पी कितना आ जाएगा हमारे यहाँ पे, angle A D P equals to 180 degree minus 40 हमारा पहले से गिवन था, 40 अभी हमने निकाला ये वाली प्रॉपर्टी से, तो हमारा ये वाला एंगल कितना आ जाएगा, हमारा एंगल ए डी पी कितना आ जाएगा, हमारा आ जाएगा 100 डिग्री। 100 डिग्री ये वाला कंप्लीट एंगल है, आप यहाँ पे हमारा जो वो है स्ट्रेट एंगल है ना, तो ये 100 डिग्री आ गया था, तो एंगल पी डी बी भी हमारा आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा हमारे पास 80 डिग्री आ जाएगा। ठीक है, इस वाले ट्रायंगल में भी सेम प्रॉपर्टी लगेगी, कौन सी, P A P D B में कॉमन पॉइंट से दो टेंजेंट है ना, डी पी और डी बी भी बराबर हो जाएंगे। अब ये बराबर हो गए तो इनके अपोजिट एंगल भी बराबर होंगे, तो डी पी के अपोजिट एंगल कौन सा है, एंगल डी बी पी, और जो डी बी के अपोजिट जो एंगल है वो कौन सा है, एंगल डी पी बी। तो ये वाला एंगल हम मान लेते हैं एक्स और डी बी बी मान लेते हैं हम एक्स। ये वाला एंगल हमने निकाल दिया था 80, तो इस वाले ट्रायंगल में अगर देखेंगे ट्रायंगल डी पी बी में, तो x प्लस एक्स प्लस जो हमने 80 डिग्री निकाला वो किसके बराबर हो जाएगा, 180 डिग्री के बराबर। तो 2x बराबर हो जाएगा हमारा 100 डिग्री के, तो x हो जाएगा हमारा 100 अपॉन टू, जो कि आता है हमारा 50 डिग्री। आया समझ में? तो हमें यही एंगल निकालना था, कौन सा, angle A B P, angle A B P, X लिया था, एक्स की वैल्यू हमारी आ गई क्या, 50 डिग्री, तो 50 डिग्री हमारा हो जाएगा आंसर। ठीक है, आया समझ में? तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। करते रहिए, आप भी ट्राई करते रहिए साथ में। अगेन एक सिंपल क्वेश्चन देखा गया था जो इसकी शिफ्ट में दिसंबर वाले एग्जाम में, क्या बोलता है, मीन प्रपोर्शन। सीधे सीधे फॉर्मूला है इसका, बस याद कर लीजिए। दो नंबर दे रखे होंगे, उनका मीन प्रपोर्शन पूछा होगा, तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है अंडर रूट ए बी। तो यहाँ पे अंडर रूट ए कितना है, 169 है, बी कितना है, 144 है। इनको अगर रूट से बाहर लाएंगे, मुझे पता ही है 13 का स्क्वायर होता है और ये 12 का स्क्वायर होता है, तो 13 इंटू ट्वेल्व बाहर आ जाएंगे और ये सीधे सीधे मुझे पता है कितना होता है, 156, तो आंसर हो जाएगा 1। बहुत ईजी क्वेश्चन। चलते हैं next question. The length और length and breadth of a rectangle are increased by 8% and 5%। तो परसेंटेज का क्वेश्चन आ गया है, है ना। क्या करना है इसमें, by how much percentage will the area of rectangle increase. क्या बोल रहा है, एक रेक्टेंगल था जिसकी लेंथ पहले थी एल और ब्रेथ थी बी, अब इसकी लेंथ को बढ़ा दिया गया 8% से और ब्रेथ को बढ़ा दिया गया 5% से।
तो एरिया में भी चेंज होगा, पहले ये कम एरिया घिरेगा, अब ये ज़्यादा एरिया घिरेगा, तो कितने परसेंटेज से चेंज होगा। इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, बहुत ईजी होता है करने के लिए, आप समझ जाएंगे इससे। यहीं पे क्या बोला है, लेंथ को बढ़ा दिया गया है। तो पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि अगर किसी परसेंटेज से बढ़ाते हैं तो हंड्रेड में ऐड कर देते हैं जितना परसेंटेज से बढ़ाया होगा। तो hundred upon one hundred eight upon hundred into पहले जो लेंथ थी एल, ठीक है। ब्रेथ को फाइव से इंक्रीज किया तो हंड्रेड प्लस फाइव होता है हमारा hundred five by hundred into B. तो नई जो लेंथ है वो hundred eight upon hundred into L है, और जो नई जो ब्रेथ है वो है hundred five upon hundred into B. अब इसको सॉल्व कर लेंगे, एरिया में कितना चेंज आया। पहले एरिया क्या था हमारा, एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, जो पहले एरिया था। जो दूसरा एरिया जो हमारा आया वो क्या आया है, लेंथ इंटू ब्रेथ, तो one hundred eight upon hundred into L into one hundred five upon hundred into B. ये हमारा क्या आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो one hundred eight into one hundred five upon hundred into hundred into L B, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, इसने बोला चेंज कितना हुआ, तो चेंज परसेंटेज चेंज निकालने के लिए ए टू जो हमारा नया एरिया है उसमें से पहला वाला एरिया माइनस कर देंगे, नीचे कौन सा रहेगा, पहले वाला एरिया इंटू हंड्रेड। इसमें वैल्यूज पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। जो भी आंसर आएगा आप वो कमेंट्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। और क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन के साथ उसका आंसर, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर आया है, ये आया है सर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सिंपल, एक और सिंपल क्वेश्चन यहाँ पर। ट्रिग्नोमेट्री जब स्टार्ट हो जाती थी हमारे स्कूल्स में तो हम पहले यही पढ़ते थे कि साइन थर्टी, कॉस थर्टी, इन सब की वैल्यू क्या होती है। यहाँ पे क्या पूछी है इसने, कॉस फोर्टी फाइव, कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, वन बाय रूट टू, ठीक है। सेक थर्टी कितना होता है, सेक थर्टी हमारे पास होता है टू अपॉन रूट थ्री। ये वैल्यूज आपको याद होनी चाहिए, मुँह जुबानी याद होनी चाहिए आपको, ठीक है। कॉसेक थर्टी क्या होता है हमारे पास, ये होता है हमारे पास टू। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। सॉल्व कर देते हैं थोड़ा सा, इसमें सिंप्लीफाई भी करना पड़ेगा। फिर यहाँ नीचे एलसीएम लेंगे तो जाएगा हमारा two plus two root three, ये हो जाएगा हमारा one upon root two into root three upon two plus two root three, ठीक है। अब इसको ऊपर नीचे रूट टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले, ताकि ये रूट हट जाए नीचे वाला। तो ये ऊपर हो जाएगा हमारे पास रूट सिक्स, नीचे हो जाएगा हमारे पास two into two plus two root three, ठीक है। अब ऐसे वालों को क्या करते हैं, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं नीचे वाले के साइन चेंज करके, है ना, टू माइनस टू रूट थ्री। नीचे करेंगे तो टू तो था ही यहाँ पे, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो a minus a plus b, a minus b, a square minus b square का फॉर्मूला बन गया यहाँ पे। तो ए स्क्वायर टू का square four minus b square two root three का स्क्वायर कितना आ जाएगा, four into three, four minus twelve. ऊपर हमारा क्या था, ये हमारा root six into two minus two root three. Next, next क्या करेंगे, नीचे बच जाएगा हमारे पास टू इंटू माइनस का एट, तो नीचे आ जाएगा हमारे पास माइनस का सिक्सटीन। इसको भी अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास two root six minus two, ये रूट का रूट अंदर मल्टीप्लाई होंगे, सिक्स थ्री जा एटीन, है ना। इसको अंदर ले जाते हैं तो ये क्या, अगर ये क्या आ जाएगा two root six minus two into, इसको क्या लिख सकते हैं हम, नाइन इंटू टू लिख सकते हैं, तो नाइन किसका होता है, थ्री का स्क्वायर, तो थ्री बाहर आ जाएगा, तो two into three root two upon minus का सिक्सटीन। आया समझ में। नेक्स्ट क्या करेंगे, टू यहाँ पे कॉमन आ गया, टू यहाँ पे कॉमन आ गया तो टू हमने कॉमन ले लिया, अंदर बचा root six minus three root two upon minus sixteen, तो टू से सिक्सटीन कैंसिल, माइनस का एट नीचे आ गया। तो यहाँ पे हमें दिख गया, यहाँ पे ऑप्शंस में भी एट तो है नीचे, तो कौन सा वाला आएगा वो भी हम चेक कर लेते हैं आगे। इसका अगर साइन हटा देंगे यहाँ से तो ऊपर वालों के साइन चेंज हो जाएंगे, हमारा जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा three root two minus root six upon eight. कौन सा वाला ऑप्शन है ये, ऑप्शन नंबर थ्री। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, बस वैल्यूज आपको पता होनी चाहिए थी। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन आ गया, क्या आया इस बार, थोड़ा अलग सा क्वेश्चन आया, इसमें आपको लगाने पड़ेंगे लॉजिक। किस तरह के लॉजिक, क्या पूछ रहा है, which of the following numbers is divisible, is a divisor of 49 to the power 15 minus 1। अब एक कॉन्सेप्ट समझिए, यहाँ पे आपको a square minus b square का फॉर्मूला पता है, पता है, a minus b into a plus b. A cube minus b cube का फॉर्मूला पता है, पता है, a minus b into a plus a square plus b square plus a b. अब आप यहाँ पे क्या देख रहे होंगे, यहाँ पे जब a to the power n minus b to the power n रख रहे हैं तो क्या हो रहा है, यहाँ पे हमारा a माइनस बी एक कॉमन टर्म आ रही है, है ना। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि जब ये वाला फॉर्मूला कहीं पे भी आएगा जहाँ पे ऐसा वाला इस तरह का फॉर्म होगी, मतलब किस तरह की a n minus b n, तो वहाँ पे ए माइनस बी से तो डिविजिबल होगा ही होगा वो, है ना। तो क्या बोल रहा हूँ मैं, a n, a to the power n minus b to the power n, यहाँ पे जहाँ, जहाँ पे, जिस जगह पे भी इस तरह की फॉर्म आएगी तो वो डिविजिबल होगा हमारा ए माइनस बी से फॉर ऑल एन।
है ना। अगर इस केस में n हमारा इवन हो तो वो हमारा a प्लस बी से भी डिविजिबल होगा। जैसे यहाँ पे हमने देखा था a square minus b square, यहाँ पे n हमारा इवन था तो ये a माइनस बी से भी डिविजिबल था, a प्लस बी से भी डिविजिबल था, है ना। देख रहे हैं आप सामने पे। तो यहाँ पे अगर n इवन होगा तो a प्लस बी से भी डिविजिबल होगा। अब एक formula a n plus b n, इस तरह की अगर कहीं पे आते हैं, आपने पढ़ा होगा a cube plus b cube का फॉर्मूला पढ़ा था, तो ये होता है हमारा a plus b into a square plus b square minus a b. यहाँ पे भी आपको दिख रहा है ये किससे डिविजिबल होगा, a प्लस बी से हमारा डिविजिबल होगा, है ना। तो इस तरह के जहाँ पे आएगा तो वहाँ पे a प्लस बी से डिविजिबल होगा। n क्या होना चाहिए हमारा, ऑड होना चाहिए, है ना। n हमारा ऑड होना चाहिए। a की पावर टू प्लस बी की पावर टू, इसका कोई फॉर्मूला पड़ा है? नहीं पड़ा है। तो इस तरह के इवन के लिए नहीं होता है, जहाँ पे प्लस का साइन आ गया वहाँ पे ऑड होना चाहिए, ऑड आएगा तो a प्लस बी से डिविजिबल होगा। इसी तरह हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे क्या दे रखा है, 49 to the power 15 minus one. इसको थोड़ा सा अगर देखें तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, forty nine, forty nine to the power 15 minus one to the power 15। किस तरह की फॉर्म बन गई है, a to the power n minus b to the power n. A यहाँ पे क्या है, a हमारा है 49, b हमारा क्या है 1। तो ये डिविजिबल होगा a माइनस बी से। a माइनस बी मतलब 49 माइनस वन, मतलब हमारा 48 से डिविजिबल होगा। ऑप्शन में तो 48 नहीं है, तो आप बोलेंगे ये तो गलत हो गया ये तरीका। नहीं, गलत नहीं हुआ है। क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखेंगे अभी 49, 49 को लिख सकता हूँ मैं 7 टू द पावर 2, और इसकी होल पावर कितनी थी, 15 तो थी, और इसको मैं 1 लिखता हूँ अभी, है ना। तो ये हो जाएगा हमारा 7 टू द पावर 30। अब यहाँ पे 1 की पावर भी 30 लिख सकते हैं, 1 की पावर कितनी भी हो आता 1 ही है वापस। तो यहाँ पे अब हम क्या देखेंगे, ये वाला तरीका देखेंगे। यही वाली फॉर्म बन गई, पर कौन सी वाली बनी, एन यहाँ पे अब आया इवन आया हमारा, एन हमारा क्या है 30 है। एन इवन वाले में किससे डिविजिबल होता है, ए प्लस बी से। ए प्लस बी से मतलब सेवन प्लस वन से, सेवन प्लस वन कितना हमारा एट, एट से डिविजिबल है, तो हमारा ऑप्शन नंबर 3 इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आ रहा है यहाँ तक समझ? हाँ, साथ साथ करते हुए भी चलिए, आपको मजा आएगा इस तरह के क्वेश्चन में। जब आप देखेंगे कि ये क्वेश्चन तो डूएबल है और आप वहाँ जाके एग्जाम में, एग्जाम में करेंगे, और जब आप घर आएंगे आप चेक करेंगे आपके 25 में से 25 बन रहे होंगे, जब सारे क्वेश्चन सही होंगे, जब 25 में से 25, तो आपको लगेगा कि हाँ, कि उस टाइम पे किया था तो उसका फल मुझे आज मिल रहा है। तो करते रहिए, मैथ्स प्रैक्टिस मांगती है, तो आपको साथ साथ प्रैक्टिस करते हुए चलना है। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अब आ गया है एक फिर से एक लॉजिक वाला क्वेश्चन, इसमें आपको थोड़ा दिमाग खपाना पड़ेगा, ये ऐसे सिंपल ढंग से नहीं होगा। क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, इन अ 1500 मीटर रेस, 1500 मीटर की एक रेस हुई, अनिल ने बाकुल को आ, बीट किया कितने से, 150 मीटर से। ए ने बी को हराया 150 मीटर से, मतलब 1500 मीटर की रेस थी तो ए ने 1500 मीटर ख़त्म कर दिए बी से पहले, ठीक है। इसी रेस में बाकुल ने चार्ल्स को हरा दिया कितने से, 75 मीटर से, है ना। अब ये पूछ रहा है कि अनिल ने चार्ल्स को कितने से हराया, ये हमें निकालना है, कितने डिस्टेंस से हराया उसने। तो यहाँ पे हम करते हैं same, distance equals to speed into time, basic formula हर जगह लगता है ये, ठीक है। अब डिस्टेंस जब इस वाले केस में देख लेते हैं, जब अनिल ने 1500 मीटर कर लिया था उस टाइम पे जो आ, बाकुल था उसने कितना कवर कर लिया था, उसने उस टाइम पे कवर करा था, क्योंकि ये 150 मीटर पीछे से आ रहा है तो 1500 माइनस 150 जो कि होता है हमारा 1350 मीटर। तो उस टाइम पे बाकुल 1350 मीटर पे था, ठीक है। अब टाइम दोनों का हमने सेम में रखा, जब जिस टाइम पे ये 1500 मीटर कर चुका था उस टाइम पे बाकुल ये था, तो टाइम सेम हो गया। तो इन दोनों का स्पीड का रेशियो क्या आ जाएगा, speed of A is to speed of Bakul, Anil और बाकुल की स्पीड का रेशियो क्या आ जाएगा, वो हो जाएगा हमारा डिस्टेंस अपॉन टाइम। टाइम दोनों का सेम है तो जब इन दोनों का रेशियो निकालेंगे तो ये distance of Anil upon time of Anil और distance of Bakul upon time of Bakul, time दोनों का हमने सेम ले लिया है तो ये स्पीड इनका रेशियो क्या आ जाएगा, डिस्टेंस का जो रेशियो है वही आ जाएगा हमारा। तो डिस्टेंस का रेशियो हमारा क्या था, 1500 अनिल कवर कर रहा था और 1350 बाकुल कवर कर रहा था, ये हमारा आ जाएगा 300 इज टू टू सेवेंटी। फिर आगे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा टेन इज टू नाइन। तो ए और बी का हमने स्पीड का रेशियो निकाल लिया। सिमिलरली इस केस में निकाल लेते हैं, जब बाकुल ने 1500 मीटर कर लिया था उस टाइम पे चार्ल्स कितनी दूर था उससे 75 मीटर दूर था, तो ये कितना है 1500 माइनस सेवेंटी फाइव, ये आ जाएगा हमारा 1425। इन दोनों का स्पीड का रेशियो सेम उसी तरह से, डिस्टेंस का ही रेशियो इनका स्पीड का रेशियो हुआ, क्यों, क्योंकि हमने टाइम सेम लिया है। तो ये आ जाएगा हमारा 1500 इज टू फोर्टीन ट्वेंटी फाइव। इसको भी सॉल्व करेंगे, ये आ जाएगा हमारा 300 इज टू टू एट्टी फाइव, ये भी आगे सॉल्व करेंगे सिक्सटी इज टू फिफ्टी सेवन, आगे भी सॉल्व हो रहा है ये ट्वेंटी इज टू नाइनटीन।
ठीक है, अब हम क्या करते हैं, अब हम इन तीनों के स्पीड का रेशियो निकाल लेते हैं। जब आप आगे इस कोर्स को फॉलो करते रहेंगे तो आपको इसकी भी ट्रिक्स बताए जाएंगे। जब आपको दो रेशियो पता है, दो के बीच और दो और लोगों के बीच, तो हम तीनों का रेशियो किस तरह से निकाल लेते हैं। यहाँ पे भी आप देख लीजिए, ए और बी का रेशियो हमने क्या निकाला था, टेन इस टू नाइन, तो इसको इस तरह से लिख देना है। बी और सी का रेशियो क्या निकाला था हमने, ट्वेंटी इस टू नाइनटीन। ठीक है, अब हमने ऐसे में लिख दिया, तो ये जो नंबर है वो सेम यहीं पे लिख दो, जो ये जो नंबर है इसको सेम यहीं पे लिख दो, इनको मल्टीप्लाई कर लो, ten into twenty two hundred, nine into twenty one eighty, nine nineteen into nine ये आ जाएगा हमारा वन सेवेंटी वन। ठीक है, तो इस तरह से हम इस तरह के क्वेश्चन करते हैं। तो हम इन हम पे इन तीनों का रेशियो आ गया, स्पीड का रेशियो आ गया इन तीनों का। ठीक है, तो अब हम क्या देखेंगे कि जो है हमारा अनिल और चार्ल्स का डिस्टेंस, कितना डिस्टेंस कवर हुआ। ठीक है, स्पीड हमारे पास आ गई है हमारे पास। ठीक है, तो अब हम निकाल लेते हैं कि कितना टाइम लगा अनिल को 1500 मीटर कवर करने में। अनिल को 1500 मीटर कवर करने में डिस्टेंस अपॉन स्पीड क्या थी उसकी, स्पीड हमारी थी 200, 200 जो भी इसकी स्पीड थी 200 के मान ली है ना, ये तो रेशियो है ना, तो इसको ऐसे ऐसे तो नहीं लिख सकते, 200 के मान लिया जो भी मल्टीपल होगा इसमें आगे। तो अनिल को टाइम लगा टोटल कितना, 7.5 अपॉन के सेकेंड्स, है ना। अब देख लेते हैं हम चार्ल्स इतने टाइम में कितना कवर कर लेगा। चार्ल्स की स्पीड क्या थी हमारे पास, चार्ल्स की स्पीड थी हमारे पास 171, 171 स्पीड थी। टाइम इतने टाइम में कितना कवर करेगा, 171 के, ये भी माना के, तो ये 7.5 अपॉन के, है ना। इसको आगे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा फाइनल आंसर जो है वो आ जाएगा। ठीक है, चार्ल्स इससे कितनी दूर था वो हमारा निकल के आ जाएगा। आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में बताएं। ये तरीका आपको समझा दिया कि इस तरीके से इसको करना है। थोड़ा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन था पर हो जाता, थोड़ा सा टाइम लगता हो जाता। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आ गया हमारा किसका क्वेश्चन, हमने देख लिया यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट का। सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन हर बार आता है पेपर में और कुछ नहीं करना होता हमें, बस यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला है वो याद रखना होता है, जो कि हर किसी को पता होता है। क्या है सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला? सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या है? सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला हम यहाँ पे देख लेते हैं, लिख लेते हैं क्या होता है। Simple interest equals to P into R into T by hundred. अब देखते हैं क्वेश्चन में क्या बोल रहा है। 2500 when invested for 8 years, तो मुझे पता चल गया यहाँ पे प्रिंसिपल कितना इन्वेस्ट किया 2500, टाइम कितना 8 साल।
At a given rate of simple interest per year amounted to thirty seven three thousand seven hundred twenty five. तो अमाउंट भी इसने दे दी three thousand seven hundred twenty five. तो इतना अमाउंट हो गया। तो इसने बोला कि कुछ नहीं, बस ये बता दो कि रेट कितना है, है ना। तो यहाँ पे हमें एस आई नहीं पता, एस आई हमें ये भी पता है क्या होता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल होता है। जितना हमारा फाइनल मैच्योरिटी पे जो अमाउंट बना उसमें से हमने कितना इन्वेस्ट किया था वो माइनस कर देंगे तो हमारा सिंपल इंटरेस्ट आ जाता है। यहाँ पे दे रखा था अमाउंट कितना, three seven two five minus twenty five hundred, ये आ जाएगा हमारा ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव। खत्म हो गया क्वेश्चन। क्या करना है अब, सिंपल इंटरेस्ट मिल गया हमें ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव, पी हमें पता है, टी हमें पता है, आर हम निकाल लेंगे। सिंपल क्वेश्चन था, बहुत ईजिली हो जाएगा, आंसर आप निकालेंगे। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आ गया एक डीआई वाला क्वेश्चन, पिछले वाले पेपर में देखा था डीआई के बहुत सारे क्वेश्चन थे। ठीक है, पढ़ते हैं इसको। The following table shows the number of pages printed by three printers during three days. X Y Z तीन प्रिंटर है, उन्होंने तीन डेज में कितने पेजेस प्रिंट किए। जैसे एक्स का अगर देखें मंडे में तो उसने करे 130 पेजेस प्रिंट, एक्स का अगर ट्यूसडे में देखें तो 110, एक्स का वेडनेसडे में 180, सिमिलरली अदर्स के लिए। क्या बोल रहा है, what is the average number of pages printed by printer Z during the three days. Simple question, Z का पूछ लिया इसने, एवरेज नंबर ऑफ पेजेस कितने इसने प्रिंट करे। एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, तीनों दिन में जितने उसने प्रिंट करे उन सबको ऐड कर लो और डिवाइड कर दो जितने भी दिन है। तो five eighty eight by three ये हो जाता है हमारा वन नाइन्टी सिक्स। सिंपल आंसर आ गया हमारा वन। देख रहे हैं आप कि 2022 का जो पेपर है उसमें जिस भी शिफ्ट में क्वेश्चन पेपर आया था उसमें बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन भी थे, हालांकि कुछ लॉजिकल क्वेश्चन भी थे जिनमें दिमाग खपाना था खपाना था तो वो भी हमें देखने के लिए मिलते हैं इसमें। तो ऐसा नहीं लेके चलना कि पेपर बहुत ज़्यादा सिंपल है। हाँ, अगर करने पे आएंगे और समझ के कर रखा होगा, तैयारी अपनी अच्छी होगी तो 25 में से 25 क्वेश्चन आराम से कर लेंगे, कहीं नहीं गए ये। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आ गया हमारा एवरेज का क्वेश्चन। क्या कहता है, the batting average for 27 innings of a cricket player is 47 runs. 47 runs का एवरेज है उसका 27 इनिंग में। ठीक है, टोटल कैसे निकालते हैं हम, टोटल रन कितने मारे होंगे उसने 27 इनिंग्स में, वो आ जाएगा हमारा 27 इंटू फोर्टी सेवन। अब क्या बोल रहा है, जो उसका हाईएस्ट स्कोर है वो उसके लोएस्ट स्कोर से कितना है, एक सौ सत्तावन रन ज़्यादा है। तो लोएस्ट स्कोर से एक सौ सत्तावन रन ज़्यादा है। सिंपल क्वेश्चन है, तो ये ज़्यादा इसमें आ, आ, वो नहीं फोकस नहीं कर रहा हूँ समझाने में, ये बस लैंग्वेज वाला क्वेश्चन है जो हम बचपन में करते थे, तो इसको सीधे सीधे करते हुए चलेंगे। अब क्या कह रहा है, अगर if these two innings are excluded, इन दो इनिंग्स को हटा दिया जाए, किन दो इनिंग्स को, हाईएस्ट हाईएस्ट स्कोर और लोएस्ट स्कोर वाली इनिंग्स को हटा दिया जाए, तो रिमेनिंग 25 इनिंग्स का, 27 इनिंग्स का उसने दे रखा था, अब जो रिमेनिंग 25 इनिंग्स है उसका एवरेज हो जाता है हमारे पास 42।
तो ये जो टोटल रन्स थे उन वो किस किस का सम था, 25 इंटू फोर्टी, पच्चीस इनिंग्स का एवरेज हमें पता है, 25 इनिंग के टोटल रन निकल जाएंगे प्लस हाईएस्ट प्लस लोएस्ट। ठीक है, अब कुछ नहीं, बस यहाँ पे हाईएस्ट की जगह हम रख देंगे एल प्लस वन फिफ्टी सेवन। अब यहाँ पे एल निकल जाएगा हमारा, उसने क्या पूछा है यहाँ पे, हाईएस्ट स्कोर पूछा है, हाईएस्ट स्कोर कैसे निकल जाएगा, एल निकल जाएगा, तो यहाँ पे रख देंगे हमारा एच भी आ जाएगा, हाईएस्ट स्कोर भी आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन था, इसको भी आप करेंगे और आंसर कमेंट्स में लिखेंगे। बहुत इजी क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, P and Q can complete a project in 15 days and 10 days respectively. अब आ गया हमारे पास वर्क एंड टाइम का। पिछले वाला जो पेपर था उसमें हमने करा था क्या, हमने अल्टरनेट डेज वाला एक क्वेश्चन किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसमें भी काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, 25 क्वेश्चन उस वाले में भी करवाए गए हैं, तो आप वो वीडियो भी देख लीजिएगा। तो करते हैं इस क्वेश्चन को। तो ये क्या कह रहा है, P and Q can complete a project in 15 days and 10 days respectively. P कर लेता है 15 डेज में एक काम को, क्यू कर लेता है 10 डेज में उस प्रोजेक्ट को। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, they started doing the work together. उन्होंने साथ काम करना शुरू करा, पर दो दिन बाद क्या हुआ, क्यू को छोड़ना पड़ गया, क्यू को काम छोड़ना पड़ गया और पी को अलोन करना पड़ा रिमेनिंग वर्क। तो सिंपल क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है कि तो, जो वर्क था वो टोटल कितने डेज में कंप्लीट किया गया। इस तरह के क्वेश्चन में जहाँ पे दो लोगों के इंडिविजुअल नंबर ऑफ डेज दे रखे होते हैं, कुछ नहीं करना होता। आगे जब समझाएंगे इसमें, जब ये टॉपिक आएगा वर्क एंड टाइम वाला, तो उसमें आपको ये ट्रिक बताई जाएगी। अभी आप इसको ऐसे समझिए कि इन दोनों का एलसीएम ले लिया जाएगा, वही हमारा टोटल वर्क आएगा। 15 और 10 का एलसीएम आता है हमारे पास 30, तो टोटल वर्क हो गया हमारे पास 30 का। अब एफिशिएंसी निकालने के लिए क्या करते हैं हम, वर्क अपॉन जो टाइम होता है वही हमारी एफिशिएंसी के बराबर आ जाता है। तो वर्क 30 था, इसने 15 दिन लगाए थे तो इसकी एफिशिएंसी आ जाएगी 2। वर्क 30 था, इसने 10 दिन लगाए तो इसकी एफिशिएंसी आ जाएगी 30 बाई 10, जो कि आती है हमारी 3। क्या बोल रहा है, दो दिन उन्होंने सात काम किया, दो दिन सात काम किया मतलब दो काम इसने किया, तीन काम इसने किया, दो प्लस तीन, ये कितने दिन तक करते रहे वो, दो दिन तक करते रहे। फिर क्यू ने छोड़ दिया और रिमेनिंग वर्क किसको करना पड़ा, पी को करना पड़ा। पी की एफिशिएंसी क्या थी, पी तो दो की एफिशिएंसी से काम कर पाएगा, ऐसा तो है नहीं कि क्यू अपनी एफिशिएंसी देके चला गया इसे, नहीं ना। तो पी करेगा 2 की एफिशिएंसी से काम, 2 की एफिशिएंसी से वो कुछ दिन काम करेगा और टोटल वर्क कर लेगा। तो यहाँ पे एन निकाल लेंगे हम, two plus five, two plus three five, five into two ten, ten plus two N equals to thirty. तो टू एन इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास थर्टी माइनस टेन, जो कि होता है हमारा ट्वेंटी, तो एन आ जाएगा हमारा ट्वेंटी बाई टू।
तो दस दिन में, दस दिन में पी ये काम पूरा कर लेगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे तो टेन है, तो आप टेन मार्क कर देंगे और यहीं पे आप कर जाओगे गलती, है ना। उसने क्या पूछा था, in how many days was the whole work completed. ये नहीं बोला उसने कि पी ने अलोन कितने दिन काम किया, उसने बोला जो पूरा वर्क था वो कितने दिन में कंप्लीट हुआ। तो दो दिन तो उन्होंने काम कर लिया था ना, और दस दिन पी ने अकेले काम किया, तो टोटल कितने दिन लगे, टोटल कितने दिन लगे, टोटल लगे हमारे पास ट्वेल्व दिन। तो इस तरह के क्वेश्चन में जल्दबाजी नहीं करनी, आपका आंसर आ जाएगा। तो चेक करते हुए भी चलना है कि कहीं मैं जल्दबाजी में कुछ गलत ना कर दूं, ऑप्शन में टेन देखूं और टेन को मार्क ना कर दूं, है ना, टेन को मार्क ना कर दूं और गलत ना हो जाए क्वेश्चन। अच्छा खासा क्वेश्चन जो पूरा आता भी था वो भी गलत हो जाएगा फिर। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा answer, ten plus two, ten plus two कितना होता है हमारा ट्वेल्व। तो हमारा ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है। ठीक है, I hope आपको समझ आ रहा हो। ऐसे ही अभी बारह क्वेश्चन हो गए हैं, अभी बच गए हमारे पास तेरह क्वेश्चन। तो जैसे करते हुए आ रहे हैं वैसे ही करते रहें, साथ साथ सॉल्व करने की ट्राई करें, जो क्वेश्चन नहीं हो पा रहा है उसका सॉल्यूशन देखें और फिर खुद से ट्राई करें। नेक्स्ट, अब आ गया हमारे पास एक और डीआई का क्वेश्चन। इस बार हमारा क्या आया है, एक पाई चार्ट आया है। पाई चार्ट वाला क्वेश्चन अभी तक नहीं किया था, देख लेते हैं किस तरह से हो रहा है। The pie chart given below shows the number of trucks sold by eight different companies, eight different companies, A, B, C, D, E, F, G, H. आठ आठ कंपनीज थी हमारे पास। वो दिखा रहा है यहाँ पे कि कितने कितने ट्रक्स इन्होंने सो, सेल किए। ठीक है, तो total number of trucks sold by all these companies, जो आठ कंपनीज थी उनका जो टोटल नंबर ऑफ ट्रक जो उन्होंने सेल करे वो थे हमारे चार हज़ार। क्या कह रहा है, number of trucks sold by a particular company is shown as a percent of the total number of trucks. तो यहाँ पे इन्होंने किस तरह से दिखाया है कि ए का अगर थर्टीन परसेंट दिखाया है तो ये किस फॉर्म में दिखाया है कि उस पर्टिकुलर कंपनी का percentage of total number of trucks से, मतलब जो टोटल नंबर ऑफ ट्रक्स थे उसमें इसका कितना परसेंट है, तेरह परसेंट है, मतलब तेरह by hundred into four thousand, ये आ जाएगा हमारा ए का। ठीक है, तो क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, number of trucks sold by B C F H is how much percent less than the number of trucks sold by all these companies. ठीक है, तो यहाँ पे बी सी एफ एच जो जो उसने बोला है वो निकाल लेंगे, twenty seven by hundred into four thousand, twenty seven percent था ना बी का हिस्सा इन चार हज़ार ट्रक्स में से, तो बी ने कितने ट्रक्स बनाए होंगे, twenty seven by hundred into four four thousand, तो टू जीरो से टू जीरो कैंसिल, तो ये आ जाएगा हमारा फोर सेवन जो ट्वेंटी एट और ये आ जाएगा वन जीरो एट जीरो। बी ने बनाए one zero eight zero. Similarly C के कितने आ जाएंगे, eighteen by hundred into four thousand, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यह जाएगा हमारा seven twenty. Next F F ने कितने बनाए? एफ ने बनाए हमारे seven hundred, seven by hundred into four thousand, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यह आ जाएगा हमारा टू एट्टी। अब एच का अगर हम निकाल लें तो ये आएगा हमारा fourteen by hundred into four thousand, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ये आ जाएगा हमारा फाइव सिक्सटी। इन चारों को ऐड कर लेंगे तो ये हमारे बी सी एफ एच के टोटल नंबर ऑफ ट्रक्स निकल आएंगे, two eighty plus one zero eight zero plus seven twenty plus five sixty. इसने क्या बोला, ये कितना परसेंट है टोटल नंबर ऑफ ट्रक्स के, मतलब चार हज़ार का कितना परसेंट है ये। इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे हंड्रेड से, हमारा परसेंटेज निकल के आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दें, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इजी क्वेश्चन था ये भी। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब इस तरह के क्वेश्चन आपको थोड़ा घुमा सकते हैं, इसको भी आपको सॉल्व करने का तरीका बताएंगे। कुछ नहीं, थोड़ा थोड़ा इसमें आ, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें सोचने में क्वेश्चन में। अब देख लेते हैं यहाँ पे क्या दे रखा है इसने, x square minus five x plus one equals to zero, और हमें निकालनी है इसकी वैल्यू। तो आप देखेंगे तो ये कहीं से भी रिलेट नहीं कर रहे हैं ये क्वेश्चंस, ठीक है। जो इन्होंने गिवन है वो इसका जो निकालना है उससे रिलेट नहीं कर रहा है। अगर रिलेट कर रहा होता तो हम सीधे सीधे निकाल लेते, पर यहाँ पे तो रिलेट कर नहीं रहा है, तो इसमें थोड़ा हमें दिमाग लगाना पड़ेगा। दिमाग कैसे लगाएंगे देखते हैं। यहाँ पे यहाँ पे नीचे एक्स क्यूब है तो इसको हटाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ऊपर भी हमारी एक्स क्यूब वाली टर्म्स तो है ना जिसमें एक्स क्यूब कॉमन आ सकता है, तो ऊपर एक्स क्यूब ले लेते हैं। एक्स क्यूब कॉमन ले लिया हमने, यहाँ बच गया हमारा एक्स क्यूब प्लस यहाँ पे हमारा एक्स, यहाँ पे हमारा क्या बच जाएगा वन अपॉन एक्स, है ना। अगर यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर वापस आ जाएगा। सिमिलरली इस पर तो एक्स क्यूब था ही नहीं, तो इस पर एक्स क्यूब पूरा नीचे डिवाइड हो गया अपॉन फाइव एक्स क्यूब। इसमें क्या हो जाएगा, अब एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कैंसिल। अब एक्स क्यूब वाली टर्म साथ में लिख देते हैं हम, और हमारी जो है आ, आ, जो हमारी x plus one upon x जो बच गई वो हम एक साथ लिख सकते हैं, और नीचे फाइव बचा हुआ था, ठीक है। अभी इससे हमें क्या हेल्प मिलेगी, अब हम इसका यूज़ करके देखते हैं। इसका यूज़ कैसे करके देखते हैं हम, इसमें से भी हम x कॉमन ले लेते हैं। x कॉमन लिया है हमारा, यहाँ पे बचा x minus five plus one by x equals to zero. अब ये जब होता है तो x बराबर ज़ीरो तो हो गया, और x minus five plus one upon x equals to भी ज़ीरो आ गया। यहाँ से हमारा x plus one by x निकल जाएगा, यह जाएगा हमारा प्लस का फाइव। सिंपल हो गया। इस तरह से हमने इसको यूज़ कर लिया। क्या करा हमने यहाँ पे x कॉमन लिया, x कॉमन लिया, अंदर ये बचा, अब ये भी जीरो के बराबर आ जाएगा। यहाँ से हमने x plus one by x की वैल्यू निकाल ली, जो कि आ गई हमारे पास फाइव। यहाँ पे हमारा x plus five one by x भी आ रहा था। अभी हमें क्या निकालना है, x cube plus one by x cube. पिछली वीडियो में भी एक इस तरह का क्वेश्चन निकाला था जिसमें हमने x की power five plus one by x की पावर फाइव की वैल्यू निकाली थी।
इस बार हमें क्या निकालनी है, x की power three plus one by x की पावर थ्री की। तो क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, क्यूब बोथ साइड्स। तो क्यूब करेंगे तो x plus one by x का होल क्यूब, बोथ साइड को क्यूब करना ना भूलें, पिछले वीडियो में भी बोला था, इस बार भी बोल रहा हूँ, ये गलती होती है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि आप जब क्यूब करें तो दोनों साइड क्यूब कर दें। इस साइड फाइव लेके चलेंगे तो आगे वैल्यू आपकी गलत आ जाएंगी, ठीक है। तो इस बार लग गया इसमें कौन सा फार्मूला, ए प्लस बी का होल क्यूब, जिसकी वैल्यू होती है a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square बराबर हो जाएगा फाइव का क्यूब आता है हमारे पास वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब x cube plus one by x cube की वैल्यू तो हमें निकालनी है, ये क्या हो जाएगा हमारा, x से एक वैल्यू कैंसिल, तो थ्री एक्स प्लस ये आ जाएगा हमारा three upon x equals to one twenty five. आगे x cube plus one by x cube, यहाँ पे क्या आ रहा है, थ्री कॉमन आ रहा है, ब्रैकेट में बच रहा है हमारे पास x plus one by x equals to one twenty five, है ना। तो x cube plus one by x cube की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे, क्या आ जाएगी वो, x plus one by x की वैल्यू हमने निकाल ली थी यहाँ पे फाइव, तो वही यहाँ पे रख देंगे। यहाँ पे रखी हमने फाइव, तो फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, वहाँ जाके माइनस फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा हमारा हंड्रेड टेन। तो x cube plus one by x cube की भी वैल्यू आ गई। अभी हमारा क्वेश्चन पूरा नहीं हुआ, अभी यहाँ पे हम यहाँ पे रख देंगे वैल्यू क्या आई हमारी वन हंड्रेड टेन। इसकी वैल्यू क्या थी हमारे पास, इसकी वैल्यू थी हमारे पास फाइव अपॉन फाइव तो था ही नीचे, तो ये आ जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टीन अपॉन फाइव, जो कि होता है हमारा ट्वेंटी थ्री। आंसर क्या आ गया हमारा फाइनल, ऑप्शन नंबर थ्री। चौदह क्वेश्चन हो चुके हैं पूरे। आपने इस वाले पेपर में देखा होगा कि पिछले जो दो हज़ार बीस का पेपर जो हमने किया था उससे हल्के डिफरेंट क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा इजी हुआ है पहले के मुकाबले, पर थोड़ा लॉजिकल भी हुआ है। तो अब डिमांड किस तरह से रखी जा रही है पेपर्स में वो आपको देखना होगा, आपको एनालाइज करना होगा। हमने आपके सामने दोनों पेपर रख दिए, दो हज़ार बीस के भी और दो हज़ार बाईस के भी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आ गया एक राइट एंगल ट्राइंगल का क्वेश्चन। क्या कहता है, right angle triangle, right angle at Q, P Q R एक ट्राइंगल था, क्यू पे ये राइट एंगल बना रहा है। Length of side P R is seventeen unit, सीधे सीधे मार्क कर लेते हैं, पी आर सत्रह दे रखा है। Length of the base Q R, Q R की लेंथ दे रखी है eight. Length of side P Q is fifteen, तीनों तो इसने दे दी। पूछ क्या रहा है भाई, पूछिए एक और चीज़ भी दे रखी है, R P Q, angle R P Q, ये एंगल इसने दे रखा है अल्फा। पूछ रहा है sine alpha plus cos alpha, simple question. क्या करेंगे, साइन थीटा की वैल्यू, साइन अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। अब ये देखने वाली बात होती है यहाँ पे क्या देखना चाह रहा है, ये समझ देखना चाह रहा है आपकी, कि जब आप इस वाले एंगल के रेफरेंस में लेते हैं तो हाइपोटेन्यूज तो सेम रहेगा, जो 90 डिग्री के सामने रहता है वो हमारा हाइपोटेन्यूज होता है, ठीक है, वो तो सेम रहेगा हमारा, पर इस वाले एंगल के लिए बेस कौन सा हो जाएगा हमारा, पी क्यू हो जाएगा, परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, क्यू आर। वहीं अगर ये वाला एंगल हम देखते हैं, माना ये बीटा होता, तो इस वाले एंगल के रेफरेंस में हाइपोटेन्यूज सेम रहता पी आर, पर यहाँ पे परपेंडिकुलर चेंज हो जाता, परपेंडिकुलर कौन सा हो जाता, पी क्यू हो जाता, और बेस हमारा क्यू आर हो जाता। अल्फा के केस में पी क्यू क्या है, बेस है हमारा, बीटा के केस में जो पी क्यू क्या है हमारा, परपेंडिकुलर है। तो ये बात यहाँ पे ध्यान रखने वाली है। तो साइन अल्फा क्या आ जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। अल्फा के लिए परपेंडिकुलर कौन सा था, क्यू आर, क्यू आर की वैल्यू दे रखी है एट, हाइपोटेन्यूज सत्रह, वो सेम है, ठीक है। चलते हैं कॉस अल्फा पे। कॉस अल्फा का फॉर्मूला होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेस कितना है हमारे पास, बेस है हमारे पास फिफ्टीन, पी क्यू एन एस के लिए बेस अल्फा के लिए, तो फिफ्टीन अपॉन हाइपोटेन्यूज सेम था सेवनटीन। इसने बोला इन दोनों को ऐड कर दो भाई, ऐड कर दो इनको, ऐड करके सत्रह एलसीएम, एट प्लस फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस एट कितना होता है हमारे पास ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री बाई सेवनटीन इसका आंसर आ गया। बहुत ईजी क्वेश्चन, बस आपको यहाँ पे इस चीज़ का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि एंगल के हिसाब से बेस और परपेंडिकुलर चेंज हो सकते हैं, किस एंगल के रेफरेंस में हम देख रहे हैं उस हिसाब से हमारे एंगल चेंज हो जाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक और क्वेश्चन यहाँ पे आ गया, क्या बोल रहा है ये, और यहाँ पे सीधे सीधे हमको बस फॉर्मूला दिख गया, फॉर्मूला दिख गया, फॉर्मूला लगा दिया, A cube plus B cube, A cube plus B cube का फॉर्मूला होता है ए प्लस बी, तो सेवनटीन प्लस सेवन इंटू इंटू हमारे पास क्या हो जाएगा, A square plus B square minus A B upon सत्रह square plus seven square minus K बराबर आ जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर के, ठीक है। क्या बोल रहा है, सत्रह प्लस सेवन कितना होता है हमारे पास ट्वेंटी फोर, अब यहाँ ट्वेंटी फोर वहाँ ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फोर कैंसिल, इसको ले जाते हैं उधर, क्या हो जाएगा ये सत्रह square plus seven square minus seventeen into seven equals to हो जाएगा हमारे पास सत्रह square plus seven square minus K. अब ये से ये कैंसिल, ये से ये कैंसिल, माइनस से माइनस कैंसिल, तो के आ जाएगा हमारे पास सेवनटीन इंटू सेवन जो कि होता है हमारे पास वन हंड्रेड नाइनटीन। तो ये आ गया हमारा के की वैल्यू। क्या पूछी थी ना, के की वैल्यू पूछी थी, तो हमारा निकल गया ऑप्शन नंबर वन। बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन, बस फॉर्मूला पता होना चाहिए था A cube plus B cube का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकमफेरेंस दे रखी है यहाँ पे दो सर्कल्स की, सर्कल वन सर्कल टू, इनकी सरकमफेरेंस दे रखी है। सरकमफेरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर, माना पहले वाले की टू पाई आर वन है, दूसरे वाले की टू पाई आर टू है। इन दोनों इसकी वैल्यू क्या दे रखी है वन नाइन्टी एट, इसकी वैल्यू क्या दे रखी है हमारे पास three fifty two. What is the difference between their radii, difference निकालना है रेडियाई का, कुछ नहीं करते, दोनों इक्वेशंस को माइनस कर लेते हैं।
ठीक है, माइनस करेंगे तो two pi R one minus two pi R two बराबर हो जाएगा हमारे पास one ninety eight minus three fifty two के। यहाँ पे इसे टू पाई कॉमन आ जाएगा, R one minus R two equals to ये जो भी माइनस करके आएगा। अब हमारे पास क्या निकालना है, इनका जो डिफरेंस है वही निकालना है हमें। पाई की वैल्यू हमें पता है ट्वेंटी टू बाई सेवन रख देंगे, आंसर आ जाएगा हमारा। सिंपल क्वेश्चन था, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन था। आंसर जो भी आएगा वो कमेंट्स में लिख दीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे थ्री नहीं है, ये मिसप्रिंट हो गया। ठीक है, आपको आंसर कमेंट्स में लिख देना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बहुत इजी क्वेश्चन था ये भी। फिर आ गया एक और सर्कल का क्वेश्चन। तो इसमें फास्ट फास्ट क्यों चल रहे हैं, क्योंकि आपने देखे होंगे ये सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिंपल थे, तो इनमें फास्ट चल रहे हैं। जहाँ पे समझाने का होगा वो समझाया भी जा रहा है, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्या कहता है, radius of a circle is ten centimetre. दस सेंटीमीटर रेडियस है एक सर्कल की, दस सेंटीमीटर इसकी रेडियस हो गई। Angle made by the chord A B, chord क्या होती है आपको पिछली वीडियो में बताया था, देख लीजिएगा उस वीडियो को, है ना। कॉर्ड है हमारे पास ए बी, सेंटर माना सी है। ए बी जो कॉर्ड है वो सेंटर पे क्या एंगल बना रही है, सिक्सटी डिग्री का एंगल बना रही है। ये यहाँ पे हमारा सिक्सटी डिग्री का एंगल बना रही है। ठीक है, क्या बोल रहा है, इस कॉर्ड की लेंथ क्या है, ए बी की लेंथ पूछ रहा है। अब यहाँ पे बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो जाता अगर आपको ये प्रॉपर्टी पता होगी किसकी, आइसोसेलेस ट्रायंगल की। क्या कह रहा है ये, रेडियस दे रखी है, तो रेडियस तो ये भी है ना, सी बी भी एक रेडियस है और सी ए भी एक रेडियस है। सी ए क्या है हमारी टेन है, क्योंकि रेडियस है, रेडियस तो दे रखी थी, सी बी भी हमारी टेन हो गई। अब इक्वल है इनकी लेंथ, तो इनके अपोजिट जो एंगल है वो भी इक्वल होंगे, है ना। अब मुझे पता है एंगल ए सी बी उसने सिक्सटी दे रखा है, ये वाला मान लेता हूँ, दोनों को एक्स मान लेता हूँ, तो sixty plus x plus x किसके बराबर हो जाएगा, वन एट्टी के बराबर हो जाएगा। ये हो जाएगा हमारा two x equals to one eighty minus sixty, तो टू एक्स किसके बराबर हो जाएगा हमारा वन ट्वेंटी के, एक्स भी आ जाएगा हमारा सिक्सटी डिग्री। मुझे पता है ये भी सिक्सटी डिग्री आ गया, ये भी सिक्सटी डिग्री आ गया, और जब सिक्सटी डिग्री तीनों एंगल सिक्सटी डिग्री होता है वो ट्रायंगल इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। देन टेन, तो ए बी की लेंथ भी आ गई टेन। बहुत इजी क्वेश्चन, प्रॉपर्टी का पता होता तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इजी है। प्रॉपर्टी का पता नहीं होगा या आप थोड़ा सा लॉजिक नहीं लगाएंगे तो यही क्वेश्चन आपके लिए टफ बन जाएगा वहाँ एग्जाम पेपर में। तो समझते हुए चलेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आ, थोड़ा सा अनक्लियर है ये आ, जो क्वेश्चन है, पर रीडेबल है, तो देखिएगा, रीड कर देता हूँ आपके लिए। How many spherical lead shots each of diameter 8.4 centimeter can be obtained from a rectangular solid of lead with dimension 88 centimeter, 63 centimeter and 42 centimeter। क्या कह रहा है, स्पेरिकल लेड शॉट्स हमें बनाने हैं, किसमें से, एक रेक्टेंगुलर सॉलिड दे रखा है हमारे पास लेड का, इसमें से हमें क्या निकालना है, एक स्पेरिकल लेड शॉट्स निकालनी है इसमें से। तो इस वाले क्वेश्चन में क्या होता है, हमारा जो वॉल्यूम होता है वो सेम होता है, है ना। इसको गिला, जो इसको गला के, माना एक डब्बा है, इसको गला के हमें बॉल्स बनानी है, लेड की बॉल्स, है ना। तो इस वाले क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, जो इसका वॉल्यूम होगा वही इनका सबका जो सम आएगा उसके वॉल्यूम के बराबर होगा। ये तो सिंपल लॉजिक है, क्योंकि जितना इस पे लोहा होगा, जितना लेड होगा, उतना ही लेड इन सब में बढ़ जाएगा, है ना। तो क्या करते हैं इसमें, माना एन बॉल्स निकलेंगी हमारी, उसको मल्टीप्लाई कर देंगे स्पेयर के, एक स्पेयर के क्यूब से, मतलब एक स्पेयर के वॉल्यूम से। स्पेयर का वॉल्यूम का formula four by three pi R cube, ये किसके बराबर होगा, इसके वॉल्यूम के बराबर। इसका वॉल्यूम क्या है हमारे पास, लेंथ ब्रेथ हाइट तीनों दे रखी है, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब इसने क्या बोला है, हमें क्या निकालनी है, how many spherical lead shots, मतलब हमें एन की वैल्यू निकालनी है। आर हमें दे रखा है, आर नहीं दे रखा है, डायमीटर दे रखा है, पर आर कितना हो जाएगा 8.4 बाई टू, जो कि आता है हमारा 4.2। यहाँ पे रखेंगे 4.2, केवल एन यहाँ पे अननोन है, एन इस फॉर्म इक्वेशन से निकल जाएगा। सिंपल क्वेश्चन, बस हमें पता होना चाहिए यहाँ पे फॉर्मूला, ये लॉजिक पता होना चाहिए वॉल्यूम वाला, कि वॉल्यूम जब इसका जितना है वो इन सब में बढ़ जाएगा तो इन दोनों, इनका जितनी भी, इनका इस साइड जितना वॉल्यूम आएगा उतना ही उस बॉक्स का होगा। दोनों को इक्वेट कर देंगे तो हमारा जो ये क्वेश्चन है वो सीधे सीधे बन जाएगा। Again formula based question, formula पता होना चाहिए किसका, स्पेयर के वॉल्यूम का और हमारे बॉक्स के वॉल्यूम का। रेक्टेंगुलर बॉक्स था तो एल बी एच, अगर स्क्वायर वाला बॉक्स होता तो उसका फॉर्मूला साइड क्यूब वॉल्यूम का। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक और हमारा डी आई का क्वेश्चन क्या कह रहा है, the table below shows the number of spoon manufactured by five companies. Five factories थी हमारे पास, P Q R S T, उन्होंने इतने इतने स्पून्स बनाए। क्या कह रहा है, what is the ratio of number of spoon manufactured by P, P ने कितने करे hundred, to the number of spoon manufactured by R, इन दोनों का रेशियो। भाई कितना सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं मांग रहा था ये क्वेश्चन, टू बाई थ्री आंसर आ गया इसका, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्या कह रहा है यहाँ पे, in a triangle A B C, A B हमें दे रखी है ट्वेल्व सेंटीमीटर, ए सी हमें दे रखी है ten centimetre, angle B A C दे रखा है हमारे पास सिक्सटी डिग्री। क्या कह रहा है, length of side B C, ये हमें निकालना है, हमें इसकी लेंथ हमें निकालनी है। तो ये हमारा क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम कौन सा कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे, हम कौन सा कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे, हम लॉ ऑफ कोसाइंस।
थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको समझिएगा, ठीक है। Law of cosines, law of cosines क्या कहता है? अगर A comma B comma C एक ट्राइंगल की तीन साइड हैं, अगर A comma B comma C एक ट्राइंगल की तीन साइड हैं, ठीक है, और जो एंगल ए है वो किन किन के बीच एनक्लोज्ड है? वो ए सी और ए बी के बीच एनक्लोज्ड है। क्या कह रहा हूं मैं? अगर ए बी सी तीन लेंथ हैं एक ट्राइंगल की, और जो एंगल ए है वो किसके बीच में एनक्लोज्ड है? ए सी और ए बी के बीच, ठीक है। तो डायरेक्ट डायरेक्ट एक फॉर्मूला होता है हमारे पास, फॉर्मूला याद कर लीजिए, C square equals to A square plus B square plus sorry minus two A B cos angle A. क्या कहा मैंने? लॉ ऑफ कोसाइंस। क्या कहता है ये? लॉ ऑफ कोसाइंस कहता है अगर तीन साइड हमारे पास दे रखी है ए बी सी और जो एंगल ए है वो ए बी और ए सी के बीच एनक्लोज्ड है, तो हम फॉर्मूला लगा सकते हैं क्या? C square equals to A square plus B square minus two A B cos angle A. C square, C हमें निकालनी है तो इसको ऐसे ही रख लेते हैं। ए स्क्वायर, ए हमें दे रखा है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का स्क्वायर, बी स्क्वायर, बी हमें दे रखा है तो टेन का square minus two into A B, A कितना है बारह है हमारे पास, बी कितना है हमारे पास टेन है, cos angle A, cos angle A कितना है सिक्सटी डिग्री, कॉस सिक्सटी डिग्री मुझे पता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लूँगा, इसका स्क्वायर निकालूंगा, इसका स्क्वायर निकाल लूँगा, सी आ जाएगा हमारे पास इसका अंडर रूट। यही हमें निकालना था, इसका आंसर निकालिएगा और कमेंट्स में बताइएगा। क्या पढ़ा आपने आज? लॉ ऑफ कोसाइंस पढ़ा तो आपने पहले भी था, पर याद ये फॉर्मूला कम ही रहता है, तो इसलिए इस क्वेश्चन पे थोड़ा स्ट्रेस दिया गया है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन थोड़ा मिसप्रिंट हो रखा है ये ये क्वेश्चन इस तरह से है, tan square theta plus cos cot square theta minus sec square theta cosec square theta, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था one plus tan square theta ये होता है बराबर सेक स्क्वायर थीटा के, one plus cot square theta ये बराबर होता है किसके, कॉसेक स्क्वायर थीटा के। यही हमें यहाँ पे रख देना है, ठीक है। तो tan square theta cos cot square theta इनको ऐसे ही रखता हूँ, इसकी जगह रख लेता हूँ। सेक स्क्वायर थीटा की जगह one plus tan square theta, cosec square theta की जगह one plus cot square theta, इसको tan square theta plus cot square theta same रखा, इनको मल्टीप्लाई कर लिया तो ये माइनस वन सारे साइन माइनस के हो जाएंगे, cot square theta minus tan square theta minus tan square theta cot square theta.
ठीक है, कॉट स्क्वायर थीटा से cot square theta cancel, tan square से टेन स्क्वायर कैंसिल, बच गया हमारे पास minus one minus tan square theta cot square theta, tan square theta cot square theta sine square theta upon cos square theta into cos square theta upon sine square theta, ऊपर नीचे कैंसिल, बच जाएगा हमारे पास माइनस वन माइनस वन, ये होता है हमारे पास minus two. Simple question, answer आ गया हमारे पास ऑप्शन नंबर टू माइनस टू। बहुत इजी क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब इस वाले क्वेश्चन में एक और डीआई का क्वेश्चन, पिछली वाली जो पेपर था उसमें भी डीआई के क्वेश्चन बहुत सारे आए थे, ठीक है। डीआई में क्योंकि वो बहुत सारी चीज़ें खेल सकता है, वो उसमें से परसेंटेज और बेस्ड पूछ सकता है, आपसे एवरेज बेस्ड पूछ सकता है, वो किसी भी सेक्शन से पूछ सकता है उसमें, है ना। तो क्या इस बार क्या आया है, बार ग्राफ। इस वाले पेपर में हमने पाई चार्ट भी देख लिया और ये अब देख रहे हैं हम बार ग्राफ देख रहे हैं। तो ये सेल ऑफ बुक्स दिखा रहा है in thousand from six branches of a publishing company 2018 और 2019 में। तो 2018 किससे मार्क्ड है यहाँ पे, ब्लू वाले से, और 2019 किससे मार्क्ड है यहाँ पे, रेड वाले से, ठीक है। तो ये सेल ऑफ बुक्स दिखा रहा है ब्रांचेज में, छह ब्रांचेस थी एक कंपनी की, उनकी सेल दिखा रहा है 2018 और 2019 की। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, what is the ratio of the total sales of first branch for both both years to the total sales of the fourth branch for both years. तो क्या काम का है हमारा, फर्स्ट ब्रांच काम की हमारी और फोर्थ ब्रांच काम की है। Ratio of total sales of first branch, इसकी टोटल सेल्स कितनी है यहाँ पे देख लेते हैं हम, एटी थाउजेंड है फर्स्ट, दो हज़ार अट्ठारह में एटी थाउजेंड है फर्स्ट ब्रांच की, और 2019 में कितने हमारे पास, एक सौ पाँच है, एक सौ पाँच है हमारे पास, एक सौ पाँच थाउजेंड, इन थाउजेंड्स था ना इसलिए थाउजेंड्स लगा है। तो ये हमारी फर्स्ट ब्रांच की दोनों सालों की सेल्स हैं, है ना। फोर्थ ब्रांच की दोनों साल की सेल कितनी है, ये हमारे पास है ninety thousand, nine eighty five thousand, eighty five thousand, और ये कितना है हमारे पास नाइन्टी फाइव थाउजेंड। इन दोनों को ऐड करेंगे, इनका रेशियो जो निकल के आएगा वही हमारा आंसर हो सकता है, वही हमारा आंसर हो जाएगा। कमेंट्स में आंसर बताएं क्या आपका आंसर इसका निकल के आया है, ठीक है। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है ये, फोर इंटू ये अपॉन ये इक्वल्स टू फोर्टी। सिंपल, हमें यहाँ से फिर फिर से फॉर्मूला दिख गया, फॉर्मूला लगा देंगे ऊपर। Four into A cube minus B cube, A cube minus B cube, A minus B, A square plus B square plus A B, ठीक है, upon seventeen square plus seven square plus P equals to forty, ठीक है। सेवनटीन माइनस सेवन सेवनटीन माइनस सेवन कितना होता है हमारे पास? टेन। टेन इंटू फोर कितना होता है हमारे पास? Forty. Forty into seventeen square plus seven square plus seventeen into seven upon seventeen square plus seven square plus P equals to forty आ गया। फोर्टी से फोर्टी कैंसिल, इसको ले जाएंगे उधर, इसको ले जाएंगे उधर, तो क्या हो जाएगा? Seventeen square plus seven square plus seventeen into seven equals to seventeen square plus seven square plus P. इससे ये कैंसिल, पी की वैल्यू आ गई हमारे पास फिर से एक सौ उन्नीस। पहले भी आया था ये क्वेश्चन इसी तरह का, हल्का सा चेंज करके वैल्यूज़ को, तो इस बार आंसर आ गया हमारा वन हंड्रेड नाइनटीन। चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पे। क्या कह रही है, क्या कह रहा है? Riya could not decide between discount of thirty percent और टू सक्सेसिव डिस्काउंट। यहाँ पे आ गया एक डिस्काउंट वाला कॉन्सेप्ट आता है। आप इस जो सीरीज़ है उसमें आगे पढ़ेंगे सक्सेसिव डिस्काउंट्स का एक टॉपिक, ठीक है। क्या बोल रहा है कि रिया जो है वो कंफ्यूज हो गई किस चीज़ में, थर्टी परसेंट के डिस्काउंट में या two successive discounts of twenty five percent of five और फाइव परसेंट। दुकान पे गए आप, आपको एक जगह पे दिखा तीस परसेंट का डिस्काउंट और एक जगह पे उसने बोला पहले आपको पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट देंगे और फिर आप अगर क्रेडिट कार्ड से पे करेंगे तो आपको पाँच परसेंट और का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि मैं तीस परसेंट का जो डिस्काउंट हूँ, डिस्काउंट है वो लूँ या जो ऐसे जो पच्चीस परसेंट प्लस पाँच परसेंट वाला। आप बोलेंगे पच्चीस परसेंट प्लस पाँच परसेंट तीस परसेंट दोनों तो बराबर है, कहीं से भी ले लेता हूँ, पर ऐसा नहीं होता। जब सक्सेसिव, सक्सेसिव डिस्काउंट होता है उस टाइम पे दुकानदार खेल जाता है। क्या करता है दुकानदार, जब ऐसे सक्सेसिव डिस्काउंट होता है तो इसमें जो नेट डिस्काउंट जो निकल के आता है वो अगेन वो वाला फॉर्मूला जो अभी आपको बताया था पीछे, जिसमें हम सबसे पहला क्वेश्चन था जो है ना, उसमें हमने करा था ना कि एक, एक जगह लॉस हो रहा है, फिर वो डिसऑनेस्ट सेलर था तो उसने बाट चेंज करके वहाँ पे प्रॉफिट कर लिया, तो उसका सक्सेसिव जो वो था प्रॉफिट या लॉस था वो हमने निकाल लिया था। यहाँ पे भी हम सक्सेसिव डिस्काउंट में कि नेट डिस्काउंट कितना बनेगा, ए, ए हमारे पास है माइनस ट्वेंटी फाइव, बी भी हमारे पास माइनस फाइव, डिस्काउंट है इसलिए माइनस लगा रहे हैं, प्लस ए हमारे पास माइनस ट्वेंटी फाइव, बी हमारे पास माइनस फाइव अपॉन हंड्रेड, ठीक है, माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा और ये हमारे पास फोर, तो ये माइनस का thirty plus five by four one point two five, ये आ गया हमारे पास माइनस का ट्वेंटी एट पॉइंट सेवन फाइव। तो आपने देखा कि तीस परसेंट के डिस्काउंट में और दो सक्सेसिव डिस्काउंट में अंतर आ गया। जब तीस परसेंट का डिस्काउंट था तो तीस परसेंट ही मिल रहा था हमें, पर जब दो सक्सेसिव डिस्काउंट थे पच्चीस और पाँच के, तो हमारे पास जो नेट डिस्काउंट था वो हमारे पास ट्वेंटी एट पॉइंट सेवन फाइव का मिल रहा है। अभी क्या बोल रहा है, what is the difference between the both the discounts. तो डिफरेंस हमें पता है thirty minus twenty eight point seven five का डिस-, अ, वो है भाई डिस्काउंट है, ये होता है हमारे पास वन पॉइंट टू फाइव। तो कितने की शॉपिंग करी थी उसने, थ्री एट फोर जीरो, तो कितने का डिफरेंस आ गया one point two five by hundred into three eight four zero.
इसको सॉल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आंसर निकाल लेंगे हम। आंसर हमारा कितना जाएगा, हमारे पास आ जाएगा 48। अगेन एक अच्छा क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन, ठीक है, सक्सेसिव डिस्काउंट बेस्ड। तो ये थे आज के 25 क्वेश्चन। आई होप आप सभी को ये समझ आए होंगे और आपको इसका मोटिव भी समझ आया होगा कि हमने दो, दो हमने जो प्रीवियस ईयर पेपर है वो क्यों कराए, क्यों कराए, क्योंकि आपने देख लिया 2020 से 2022 में कितना चेंज हो गया। क्वेश्चन भले ही सेम पोर्शन से आए पर क्वेश्चंस का लेवल कैसे चेंज हुआ है, क्वेश्चन का लेवल किस तरह से चेंज हुआ है और क्वेश्चन में वो किस तरह से चेंजेस कर रहा है। कहीं पे लॉजिकल क्वेश्चंस आ रहे हैं, कहीं पे सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, कहीं पे फॉर्मूला बेस्ड आ रहे हैं, कहीं पे आपको समझना पड़ेगा कि किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, तो आपको ये नहीं समझना कि सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। आपको लॉजिकल क्वेश्चन भी आएंगे, कहीं कहीं पे कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन भी आएंगे, जहाँ पे आपको टाइम इन्वेस्ट करना है या नहीं करना उन क्वेश्चन पे, वो भी आपको समझना होगा। ठीक है, तो इस तरह से आप इस जो दो वीडियो अभी तक आ गई हैं इसके कोर्स की, उनको यूज़ करेंगे, आप समझेंगे क्वेश्चन पेपर के लेवल को और क्वेश्चंस के लेवल को, क्वेश्चन किस तरह से चेंज हो रहे हैं, उसी तरह आप अकॉर्डिंगली आप मैथ सेक्शन के लिए अपनी तैयारी स्टार्ट करेंगे। तो ये थे आज के 25 क्वेश्चन। आई होप आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको क्वेश्चन समझ आए होंगे। आपको इससे रिलेटेड जो भी क्वेरी है वो आप कमेंट्स में लिख दीजिएगा, अपने आंसर्स तो लिखिएगा ही, जैसे आपको बताया क्वेश्चन नंबर के साथ उसका आंसर। ठीक है, तो ये तो आपका वाले कमेंट है। बाकी कमेंट में आप ये भी बता सकते हैं कि आपको आ, कौन सा टॉपिक पहले पढ़ना है। वैसे मैं जो प्लान कर रहा हूँ वो एवरेज या नंबर सिस्टम प्लान कर रहा हूँ। ठीक है, अगर आपको कोई और टॉपिक चाहिए स्टार्टिंग में तो वो भी आप कमेंट्स में बता सकते हैं। ठीक है, तो कल से हम टॉपिक वाइज शुरू कर देंगे अपने इस कोर्स को। मैथ्स के कोर्स को टारगेट कर रहे हैं कि ये 25 से 30 दिन में कंप्लीट हो जाए आपका। स्क्रैच से हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप ये मत सोचिएगा कि अगर आपको ये क्वेश्चन अगर दिक्कत करे, जो 25 क्वेश्चन आज करे और 25 क्वेश्चन जो कल करे थे, अगर वो दिक्कत करें तो आप ये मत सोचिएगा कि आप तैयारी छोड़ दें। नहीं, आपको मोटिवेट होना है कि नहीं कि क्वेश्चन इसमें सिंपल भी आ रहे हैं, लॉजिकल भी आ रहे हैं, तो मैं अगर तैयारी स्टार्ट करता हूँ, तरीके से स्टार्ट करता हूँ, तो ये क्वेश्चन जो है, ये जो सेक्शन है वो मेरा स्कोरिंग बन जाएगा, है ना। तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, इसको शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी इस तैयारी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उसे बताइए इस कोर्स के बारे में, और सब्सक्राइब करिए चैनल को।
तो कल एक और वीडियो के साथ, पहले टॉपिक के साथ नंबर सिस्टम जो कि डिसाइड हुआ है मेरी साइड से। अगर आपको कोई और टॉपिक लाना है तो वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं, ट्राई करूँगा उस पर वीडियो बनाने की। और बस सपोर्ट करते रहिए, करते रहिए और thank you, thank you so much.